हेलो दोस्तों, आपका स्वागत है मेरे चैनल में। मैं हूं Swetha Sharma और आज के इस वीडियो में मैं रिव्यू करने वाली हूं मामा अर्थ के ये products. ये सारे products मैंने खुद से परचेज़ करे हैं। ये वीडियो बिल्कुल भी Sponsored नहीं है। मैंने मामा अर्थ के जितने भी products थे उनके बारे में अच्छे से रिसर्च किया एंड काफ़ी ऐसे products थे जो मुझे लगा कि मुझे उनके बारे में रिव्यू देनी चाहिए एंड मुझे खुद यूज़ करना चाहिए। मैंने मामा अर्थ के बहुत सारे न्यू लॉन्च products देखे और उनमें से बहुत सारे ऐसे products मैंने लिस्ट करे जिनको मुझे यूज़ करने में इंटरेस्ट था। कई सारे ऐसे products थे जो मुझे लगा कि मुझे इसे यूज़ करना चाहिए, तो मैंने इनके सैम्पल पैक्स मंगवाए।
ये क्या
होता है जब आप सैम्पल products परचेज़ करते हो तो आपको ना ज़्यादा इन्वेस्टमेंट नहीं करनी पड़ती है। थोड़ा सा इन्वेस्टमेंट में आप बहुत सारे products परचेज़ कर सकते हैं, ट्राई कर सकते हैं। अगर आपको कोई प्रोडक्ट अच्छा लगता है तो आप उसका एक बड़ा पैक खरीद सकते हैं। सबसे पहला प्रोडक्ट जो मामा अर्थ का मुझे अच्छा लगा है ये स्लीपिंग मास्क है। ये मामा अर्थ का विटामिन ई स्लीपिंग मास्क है। मैंने इसे काफ़ी हद तक यूज़ किया है एंड आप इसके देख सकते हैं कंसिस्टेंसी कैसी है। आपको इस डब्बे के अंदर लग रहा होगा कि इसके अंदर कुछ भी नहीं है, लेकिन इसके अंदर है प्रोडक्ट। ये जो स्लीपिंग मास्क है आपको बस फेस वॉश करना है, उसके बाद आप जो उपटन यूज़ करेंगे वो यूज़ करिए एंड then आप इसे लगा कर सो सकते हैं। आप इसे जैसे ही मसाज करेंगे ना आपको डिफरेंस पता चलेगा। ये जो स्लीपिंग मास्क है इसके अंदर एलोवेरा है। एलोवेरा के अंदर जो वाइट पार्टिकल्स होते हैं ना, सेम वही चीज़ इसके अंदर है। आप वो चीज़ फील कर सकते हो कि यार हाँ है। एंड मैं इसे as a sleeping mask use नहीं करती क्योंकि मैं रात में सोने से पहले कोई और प्रोडक्ट लगाती हूँ। जब मैं ऑफिस से आ जाती हूँ तो मैं अपना एक स्किन केयर रूटीन फॉलो करती हूँ। उसे फॉलो करने के बाद मैं इसे लगाती हूँ एंड लगाने के बाद कम से कम मैं इसे एक दो घंटे तक अपने फेस पे रखती हूँ ताकि जो मेरा फेस है ना बहुत ही अच्छे से नरिश हो जाए। आप जब इसे लगाओगे ना आपके फेस पे ऐसा लगेगा कि आपने कुछ ऐसे लगाया है एंड वो अलग सा ही फील होगा, आपको बहुत ही अच्छा फील होगा। जो मामा अर्थ का सेकेंड मोस्ट प्रोडक्ट जो मुझे पसंद है वो है मामा अर्थ का ubtan फेस मास्क। ये जो फेस मास्क है ना बहुत ही अच्छा है। इसके पहले मैं बेसन अप्लाई करती थी, लेकिन मुझे कहीं ना कहीं लगता था यार कितना मेसी हो जाता है जब हम बहुत सारी चीज़ें करते हैं एंड वो थोड़ा हेक्टिक भी हो जाता है। एंड मैंने तभी सोचा था कि मैं परचेज़ करूँगी एंड ट्राई करूँगी, तो मैंने परचेज़ किया एंड मैंने इसे ट्राई किया, बहुत ही अच्छा है। आप इसे दिन में दो बार लगा सकते हैं। जैसे आप सुबह उठते हैं, पानी पीजिए हल्का सा एंड then face wash करिए, इसको लगाइए, आपका चेहरा बहुत खिला खिला दिखेगा। रात में जब आप सोने से पहले आप अपना फेस वॉश करिए, इस उपटन के साथ अपने फेस को मसाज करिए एंड then कोई भी नाइट क्रीम आप अप्लाई करना चाहते हैं तो आप वो कर सकते हैं। मैं सबसे पहले जब रात को जब मैं घर आती तो मैं फेस वॉश करती हूँ, उसके बाद मैं ये उपटन लगाती हूँ। इस उपटन को लगाने का तरीका ये है कि आपको इसे बस इतना सा लेना है, पूरे चेहरे पे लगाना है, आपको सिर्फ सिक्सटी परसेंट तक छोड़ना है सूखने के लिए, उससे ज़्यादा नहीं। एंड उसके बाद हल्का सा हाथों को ना वेट कर लीजिए, फिंगर्स को, एंड then massage करना शुरू करिए। जब आप मसाज करना शुरू करोगे ना, पूरा डस्ट जो भी आपके फेस पे होगा सारा ये निकाल देता है, आपके फेस को पूरा क्लीन कर देता है। एंड उसके बाद आप यूज़ कर सकते हैं मामा अर्थ का ये विटामिन ई फेस मास्क, बहुत ही अच्छा है। मैं इसे यूज़ करने के बाद इसे दो घंटे के लिए लगाती हूँ। मैं फिर उसके बाद दो घंटे बाद फेस को वॉश करती हूँ। फेस वॉश करने के बाद मेरा जो नाइट क्रीम है मैं उसे लगाती हूँ। इस उपटन को मैं आपको यहाँ पर दिखा देती हूँ कि ये कैसा है दिखने में, आप देख सकते हैं ये इस तरह से कुछ आपको मिल जाता है। आपको बस काफ़ी है इतना सा, आप ऐसे लगा सकते हैं। एंड आपको इसे सिर्फ और सिर्फ सिक्सटी परसेंट ड्राई होने देना है बस। एंड उसके बाद हल्का सा पानी लीजिए अपने फिंगर टिप्स पे एंड फेस पे अच्छे से मसाज करेंगे ना तो आपको खुद ही फील होगा, आपका जो चेहरा है ना बहुत ही अच्छे से रिलैक्स करेगा। इसकी जो खुशबू है बहुत ही अच्छी है, मतलब उतनी ज़्यादा खुशबू कुछ भी नहीं है इसमें, बस माइल्ड हल्की सी खुशबू है। एंड जब आप इसे लगाएंगे ना आपके चेहरे को ना ठंडा फील होगा। अंडर आर्म्स के लिए भी मैंने एक बार इसे ट्राई करके देखा तो अंडर आर्म्स में भी ये अच्छा काम करता है। एंड नेक एरिया तो पूरा पूरा मैंने ट्राई किया है क्योंकि ज़रूरी है हम अपने फेस एरिया से, नेक एरिया से, शोल्डर एरिया से पूरा नीट एंड क्लीन रखें और हमारा स्किन का जो कलर है वो एक ही रहे, राइट। आप देख सकते हैं अभी तक ये सूखा नहीं है। आपको एक सोल्यूशन देता है, इजी टू कैरी है, फ्रेंडली प्रोडक्ट है एंड फेस को बहुत अच्छा नरिश करता है। अब जो नेक्स्ट प्रोडक्ट है मामा अर्थ का वो सनस्क्रीन है। सनस्क्रीन इस वक्त बहुत ज़्यादा रिक्वायरमेंट है मुझे, क्योंकि हमेशा मैं सनस्क्रीन्स पे बहुत ज़्यादा इन्वेस्ट करते आई हूँ। दिल्ली में बहुत ज़्यादा गर्मी होती है एंड आपको सनस्क्रीन की बहुत ज़्यादा रिक्वायरमेंट होती है। तो सनस्क्रीन एक ऐसी चीज़ है मेरे एड ऑन लिस्ट में जो हमेशा टॉप ऑफ द लिस्ट होती है। सनस्क्रीन के बिना तो मैं कहीं बाहर जाना पसंद ही नहीं करती हूँ। जैसे कि मौसम अभी नॉर्मल है दिल्ली का, लेकिन जैसे ही अप्रैल स्टार्ट होगा मैं सनस्क्रीन लगाना शुरू कर देती हूँ and packs of packs of sunscreens मेरे ख़त्म होते हैं। एंड मैं डिफरेंट डिफरेंट ब्रांड्स के सनस्क्रीन्स ट्राई करती हूँ, क्योंकि मुझे लगता है कि अगर कोई प्रोडक्ट्स मुझे सूट कर गया तो मैं उसे लंबे टाइम तक रखूँगी। मैंने लास्ट ईयर लोटस के सनस्क्रीन्स बहुत ज़्यादा यूज़ किया था। इस बार अभी मुझे पता नहीं है कि मैं कौन सा यूज़ करूँगी, क्योंकि मैंने इस बार चार ब्रांड्स के ऑलरेडी सनस्क्रीन्स मंगवा चुकी हूँ। शुगर का भी मैंने मंगवाया है, उसका वीडियो मैंने अपलोड कर दिया है, अगर आपने नहीं देखा है तो आप देख सकते हैं, लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आई बटन में शेयर कर दिया है।
मामा अर्थ का जो ये अल्ट्रा लाइट इंडियन सनस्क्रीन है ना, इसके अंदर कैरेट सीड्स हैं और इसके साथ टर्मरिक है। दो इंग्रेडिएंट्स तो इन्होंने टॉप पे ही लिख दिया है, इसकी वजह से ये मुझे सबसे ज़्यादा अट्रैक्ट किया क्योंकि इसके अंदर कैरेट है और इसके अंदर टर्मरिक है। और मुझे लगता है कि हमें सबसे ज़्यादा चीज़ें जो ऑर्गेनिक होती है उस पर जाना चाहिए, तो इसलिए मैंने सोचा कि मैं इसे परचेज़ करती हूँ। अब इसके अंदर की जो प्रोडक्ट है उसके बारे में बात करते हैं। जैसे ही इसका जो फार्मूला है ना, इसका जो क्रीमी फार्मूला है, आपको ये बिल्कुल भी मलाई की तरह लगेगी, जैसे हमारी दूध की मलाई होती है ना, ऐसे लगेगा। मैं यहाँ पर आपको दिखा देती हूँ, आप देख सकते हैं बिल्कुल भी मलाई की तरह दिख रहा है। इसके जो पूरा फॉर्मूला है ना, आपको ऐसा फील होगा कि इसके अंदर मलाई है। आप देख सकते हैं बिल्कुल मलाई की तरह लग रहा है। आपको ऐसा लगेगा कि आप मलाई लगा रहे हो, क्योंकि मैं फेस पे मलाई लगाती हूँ कई बार, तो ये ऐसा ही फील देगा। एंड बहुत ही सॉफ्ट है, मक्खन की तरह सॉफ्ट है ये, बिल्कुल मलाई जैसे हम चेहरे पे लगाते हैं कई बार, कि मैं तो लगाती हूँ कई बार मलाई अपने फेस पे, तो मुझे ये पूरा पूरा वैसा ही फील आ रहा था कि यार मैं कहीं मलाई तो नहीं लगा रही। एंड देख सकते हैं आप बहुत ही अच्छे से ये स्किन में सोक कर लेता है। मैंने बहुत ज़्यादा प्रोडक्ट लिया है बल्कि, आप देख सकते हैं ये रहा थोड़ा सा यहाँ पे एंड ये रहा, देखिए आप। मामा अर्थ का जो ये सनस्क्रीन है मुझे काफ़ी पसंद आया है। अगर मैं शुगर नहीं भी बाई करती हूँ तो मैं इस प्रोडक्ट को तो ज़रूर परचेज़ करूँगी। तो ये दूसरा प्रोडक्ट है जो ममा अर्थ का मुझे काफ़ी पसंद आया है। अब जो ममा अर्थ का प्रोडक्ट है वो जो मुझे पसंद नहीं आया है उसके बारे में बात करते हैं। मैंने ममा अर्थ के टोटल फाइव प्रोडक्ट्स मंगवाए थे ट्रायल करने के लिए, जिसमें से मुझे तीन प्रोडक्ट्स तो काफ़ी अच्छे लगे, लेकिन एक प्रोडक्ट जो मुझे बिल्कुल अच्छा नहीं लगा है वो है ममा अर्थ का ये शैम्पू। ममा अर्थ का ये शैम्पू मुझे काफ़ी ज़्यादा लगाना पड़ा डिफरेंस देखने के लिए। ममा अर्थ का जो शैम्पू है मुझे पसंद नहीं आया, लेकिन कंडीशनर जो है बहुत ही अच्छा है। और मैं पसंद करती हूँ कि मैं किसी भी ब्रांड की अगर शैम्पू यूज़ करूँ तो मैं उसी ब्रांड का कंडीशनर भी यूज़ करूँ। कई बार होता है कि आपको शैम्पू अच्छी लगती है, कंडीशनर अच्छी नहीं लगती है। कई बार होता है कि कंडीशनर अच्छी लग रही है, शैम्पू नहीं अच्छी लग रही है। कई बार ऐसा भी होता है काफ़ी ज़्यादा रिसर्च करने के बाद आपको एक परफेक्ट प्रोडक्ट मिल ही जाता है, जैसे मुझे मिल चुका है। ट्रेसेमे का प्रोडक्ट्स यूज़ करती हूँ मैं हेयर के लिए, बहुत ही अच्छा है एंड अभी तक मुझे उससे कोई शिकायत नहीं है। जिस दिन लगेगा कि मुझे कि प्रोडक्ट चेंज करना चाहिए तो मैं उस दिन सोचूंगी एंड चेंज करूँगी। एंड अगर इसमें से आप कोई प्रोडक्ट परचेज़ करना चाहते हैं, टॉप ऑफ द लिस्ट रखना चाहते हैं, तो ममा अर्थ का ये स्लीपिंग मास्क ज़रूर एक बार ट्राई करें एंड उपटन तो ज़रूर करिएगा, उपटन बहुत ही अच्छा है। इसके बाद तो मुझे नहीं लगता है कि मैं बेसन पे चेंज होने वाली हूँ कि मैं वो लंबा प्रोसेस फॉलो करूँगी। आप शिफ्ट कर सकते हैं अपने बेसन पैक से, मुल्तानी मिट्टी से, हर एक चीज़ से जो टाइम कंज्यूमिंग होता है उन सबसे शिफ्ट करके ना आप ये लगा सकते हैं। आपको बस इसे लगाना है, सिक्सटी परसेंट ड्राई होने देना है, फोर्टी परसेंट जब आपको लगता है कि हाँ ठीक है फोर्टी परसेंट रिमेनिंग है, उसके बाद मसाज करना शुरू कर दीजिए। आँख बंद करिए एंड मसाज करते जाएंगे ना, आपको बहुत अच्छा फील होगा एंड आपको लगेगा कि मैं थोड़ी देर ना सो जाऊँ, ऐसा लगता है। बहुत ही अच्छा है, बहुत ही अच्छे से आपके फेस को ये रिलैक्स कर देता है। तो ये तो मस्ट प्रोडक्ट है, मैं इसका बड़ा पैक ज़रूर ख़रीदूंगी एंड अपने अगले वीडियो में उसके लिए भी रिव्यू लेके आऊँगी। आई होप आज का ये वीडियो जो मामा अर्थ से रिलेटेड है आपको अच्छा लगा होगा एंड कोई भी क्वेश्चंस हैं तो आप कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं, मैं आंसर ज़रूर दूंगी। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, मेरे इस वीडियो को लाइक करिएगा और कमेंट करके बताइएगा कि ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल था या नहीं। थैंक यू फॉर वॉचिंग और आपको मैं मिलती हूँ अपने नेक्स्ट वीडियो में।